नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी एक और वीडियो में। आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो है GENERAL ANAESTHETICS। GENERAL ANAESTHETICS एक ऐसे ड्रग्स होते हैं जो कि प्रोड्यूस करते हैं reversible loss of sensation and consciousness. इनके कुछ फीचर्स होते हैं जैसे कि loss of sensation specially pain, दूसरा स्लीप एंड एमनीशिया, तीसरा आता है immobility and muscle relaxation, fourth आता है abolition of somatic and autonomic reflexes. चलिए बात करते हैं अब मेन टॉपिक की, जनरल एनेस्थेटिक की ड्रग्स की क्लासिफिकेशन। ये जो है दो पार्ट्स में की गई है, पहली इनहेलेशन एंड दूसरी है इंट्रावीनस। इनहेलेशन हमारे पास दो प्रकार की है, gas and volatile liquids. Gases में हमारे पास आता है नाइट्रस ऑक्साइड। वोलेटाइल लिक्विड्स की क्लासिफिकेशन की ट्रिक उसको देखते हैं। वोलेटाइल ऑयल को लर्न करने की ट्रिक है, मेरे इस हाल दी सैवी एक वजह है। इससे है इसोफ्लूरेन, हाल से है हेलोथेन, दी से है डिसफ्यूरेन, एस ई वी से है सेवोफ्लूरेन एंड ई से है ईथर। चलिए अब बात करते हैं इंट्रावीनस की। इंट्रावीनस दो प्रकार में डिवाइडेड है, फास्ट एक्टिंग ड्रग्स में एंड स्लो एक्टिंग ड्रग्स में। स्लो एक्टिंग ड्रग्स फर्दर तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड है, dissociative anaesthetics, benzodiazepines, opioid analgesic. Further हम बात करते हैं फास्ट एक्टिंग ड्रग्स में कौन-कौन सी ड्रग्स आती हैं और उनको किस तरीके से याद करना है। फास्ट एक्टिंग ड्रग्स को लर्न करने की ट्रिक है, थाईलैंड में प्रपोज इटोमेडेट। थाईलैंड से आएगा हमारे पास थायोपेंटेन सोडियम, मी से है मीथोहेक्सिटोन सोडियम, प्रोपो से है प्रोपोफोल, इटोमीडेट ये पूरी ही एक ड्रग है। चलिए बात करते हैं अब स्लोअर एक्टिंग ड्रग्स की। ये फर्दर तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, benzodiazepine, opioid analgesic and dissociative anaesthetics. Dissociative में हमारे पास सिर्फ एक ही ड्रग है जिसका नाम है कीटामिन। ओपियोइड को एनाल्जेसिक में दो ड्रग्स हैं, फेंटानिल एंड रेमीफेंटानिल, जिसका याद करने की ट्रिक है फेंटारेमी। बेंजोडाइजेपिन को याद करने की ट्रिक है मेरा दिल, एम मेरा से है मिडाजोलम, दिल से दिल में डी आई से है डाइजीपाम, एल से है लोराजीपाम। Thank you.